चंडीगर्ड के मेर का चुनाओ इस बात का प्रमार और सबूत है कि भारतिय जंता पार्टी सक्ता काबिज करने के लिए कुछ भी करने को तयार है और फिर वो दिन दहाडे चुनाओ में धांदरी ही क्यों नहूँ चंडीगर्ड मेर के चुनाओ को थोड़ा समझना जरूरी है आमादनी पार्टी और कॉंग्रस ये चुनाओ मिलके लड़ रही थी हमारे साजा उमीदवार कुदीब से थे भारतिय जंता पार्टी के उमीदवार मनोज सोनकर थे चंडीगर्ड नगर निगम में 36 वोट है मेर के लिए 14 नगर निगम के सदर से भाजपा के थे एक उनकी मेर किरंखेर एक शिरोहणी अकाली दल का वोट तेरा आमादमी पाटी के वोट और साथ वोट कॉंग्रस के थे नौ मनोनीत सदर से होते हैं जिनका वोटिंग नहीं होती है ये चुनाओ 18 जन्वरी को होना था हैं जहाँ पर भाजपाई उनका स्वागत करते हैं वो पीठा सीन अधिकारी थे 18 जन्वरी को वो यकाए एक बिमार पढ़के अस्पताल में अड्मिट हो जाते हैं चुनाओ टल जाता है हम पंजाब हर्याना हाई कोट गए पंजाब हर्याना हाई कोट ने यूनियन दलका मिलाकर 16 वोट मिले आप और कॉंग्रेस के साजा कैंडिडेट को 20 वोट मिले सीधी जीत हमारी थी लेकिन पीठा सीन अधिकारी अनिलमसी जिनके भाजपा से प्रगार संबंद हैं उन्हों ने हमारे 8 वोटों को अवैद घोशित कर दिया और वीडियो में साफ दिख है कि कैसे वोट बैलिट पे लिख रहे हैं उस पे लाइन बना रहे हैं और कैसे उसको जपटा मारके वो लेकर चले गए जिसे विपक्ष के लोग उसको देख भी ना पाएं तो ऐसी क्या मजबूरी थी कि वो जरूरी था कि भाजपा के मेर के कैंडिडेट को ये इन तेल प भूस खोडते हैं और कहते हैं आपनों कूँ कहते हैं वो क्यों आके तरीरते हैं कि आप इस पर एक शो भी गर्येगा कि दिन दहाड़े आठ आठ बोतों को अवे गोशित किया जाता है उसके साब खिलवार किया जा रहा है ये कैमरे में कैंड है क्या आप इस पर एक nearest एक कि सुप्त नहीं रहेगी इस पर आक्शन लेगी क्योंकि असलियत यह है कि अगर यह होने दिया गया तो इस देश का लोकतंत्र खतम हो चुका है इस देश में चुनावों का कोई मतलब नहीं है इस देश में मतादिकार का कोई मतलब नहीं है तो जरूरी है कि इस पर चर्चा हो जरूरी है न्याई पालिका इसको स्वता संयान में लेकर इस पर तुरंट आक्शन करें। क्योंकि इस तरह से लोकतंत्र का दिन दहाड़े दमन करना एक पीठा सी नधिकारी एक भाजपा के एजन्ट के द्वारा असेहनिये हैं निंदनिये हैं बरदाश्त नहीं है। नमस्कार मैं हूँ मानक गुपता अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें। और हाँ हमें सब्सक्राइब और फॉलो करना ना भूलें ताकि आप देश और दुनिया की कोई खबर मिस न करें। तो जुड़े रहे हमारे साथ और देखते रहे हैं जूस 24